101.9 मेगाहर्ट्ज़ पर FM radio lake city programme बातें मुलाकातें। हाजिर हैं हम लोग और इस बार प्रोग्राम लेकर हाजिर हूँ मैं संजय व्यास। आज एक ख़ास मेहमान को लेकर हम आए हैं और मेहमान हैं CA Meenakshi Bherwani. Chartered accountant Meenakshi Bherwani से हम बातचीत करेंगे। इनके बारे में मैं आपको बता दूँ कि हमारे शहर उदयपुर में institute of chartered accountants of India के उदयपुर ब्रांच की आप सेक्रेटरी हैं। इस ब्रांच का यानी institute of chartered accountants of India chartered accountants की लगातार प्रशिक्षण ट्रेनिंग का काम करता है, उनके वेलफेयर का काम करता है और चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के बाद निरंतर समयबद्ध तरीके से कॉन्फ्रेंसेस करता है, जिससे उनका ट्रेनिंग का पार्ट बराबर चलता रहे और बहुत सारे काम कर, करने होते हैं, बहुत ज़िम्मेदारी वाला काम है। तो सबसे पहले तो यही कि चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना अपने आप में ये भी एक काफ़ी मुश्किल काम है। ऐसा सुनने में आया है कि सीए की परीक्षा दुनिया की कुछ सबसे मुश्किल परीक्षाओं में से एक मानी जाती है। तो मेरे सामने जो आज मेहमान बैठी हैं, मैं ये मान लेता हूँ कि सेरिब्रल क्वालिटीज़ में से बिल्कुल भरी हुई हैं और प्रतिभाशाली हैं और एक प्रतिभाशाली मेहमान से बातचीत करते हुए थोड़ा सा मुझे भी संकोच हो रहा है, लेकिन मैं अपने संकोच को फ़िलहाल कोने में रखने की कोशिश करता हूँ और कुछ सवाल जो मेरी जिज्ञासा है वो पूछूँगा। तो मीनाक्षी जी, बहुत बहुत स्वागत आपका।
Thank you so much नमस्ते। Thank you for the amazing welcome detailing.
Chartered accountant का नाम सुनते ही हमारे आ, मन में ख्याल आता है कि ऐसे लोग जो खूब पढ़ाई करके अपने इस मुकाम पर पहुँचे हैं और राजस्थान में उदयपुर शायद जोधपुर के साथ एक ऐसा शहर है जिसे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की राजधानी कहा जाता है। खूब सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स निकलते हैं। तो यहाँ के लोगों में क्या खासियत है ऐसी जो एक मुश्किल परीक्षा को बहुत ही चुटकी बजाते ही पल भर में पास कर लेने की कोशिश करते हैं, या फिर हम मानते हैं कि पल भर में, लेकिन उसके पीछे बड़ी मेहनत होती है?
मुझे ऐसा लगता है कि जब हम बड़े शहरों की बात करते हैं तो बच्चों के पास बहुत सारे डाइवर्जन्स होते हैं। सीए में एक जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है डेडिकेशन। मुझे ध्यान है कि जब मैं अपने सीए की तैयारी कर रही थी तो ऐसा टाइम होता था एग्ज़ाम के पहले कि हम छः छः महीने अपने आप को क्वारंटीन कर लेते थे। मुझे लगता है कि यहाँ आज के जन
आज आज आजकल ये वर्ड जो है वो काफ़ी लोग समझ गए हैं।
<laughs> राइट जैसे अभी मैंने काफ़ी समय मार्च से लेकर काफ़ी जनों से सुनते हुए आ रही हूँ कि घर में बंद हैं, परेशान हो रहे हैं। पर मुझे लगता है कि हमने सीए फोरम में भी हम एक बार इसी बात का डिस्कशन कर रहे थे कि हमें कुछ इतनी तकलीफ़ नहीं हुई क्योंकि ये हमारा करिकुलम का हिस्सा था। हम छः छः महीने अपने आप को एक घर में, कमरे में बंद कर देते थे किताबों के साथ ताकि उसकी तैयारी कर सकें।
इतना डेडिकेशन अगर आपके पास बहुत सारे डाइवर्जन्स होंगे, बहुत सोशल लाइफ होगी, बहुत ज़्यादा अदर तरह के डाइवर्जन्स होंगे, तो शायद वो डेडिकेशन के लिए टाइम निकालना मुश्किल हो। और मुझे लगता है वैसे भी अभी करंट जनरेशन के लिए तो वैसे ही मुश्किल है, क्योंकि उनके पास एक छोटा सा डब्बा जो उनके पॉकेट में है वो उनको कॉन्स्टेंटली डाइवर्ट करता रहता है।
जी जी जी। <laughs> पहले जब ये डब्बा नहीं था चलन में, तब जो बड़ा एक बक्सा होता था घर में, जिसको हाँ बुद्धू बक्सा कहते थे, उसको भी एक डाइवर्जन का माध्यम माना जाता था।
हाँ पर <laughs> इडियट
लेकिन अब चूँकि आपकी हथेली में वो एक पॉकेट ऐसा आ गया है जो आप का ध्यान तमाम तरीके से अपनी तरफ ले जाता है खींच करके, तो उसकी तरफ सारा दोष आ जाता है।
हाँ।
मीनाक्षी, हम सीए की एग्ज़ाम, इसकी तैयारियों पर और किस तरह से जो नए सीए बनने वाले हैं उन वो क्या कर सकते हैं, उस पर हम बातचीत करेंगे। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बातचीत हमारी होगी। लेकिन पहले मैं जानना चाहूँगा कि आपकी जो जिम्मेदारियाँ हैं as Institute of Chartered Accountants of India के उदय उदयपुर ब्रांच की सेक्रेटरी के तौर पर, तो ये जिम्मेदारियाँ किस तरह की हैं, आप क्या करती हैं, आपका काम क्या रहता है इसमें?
सो बेसिकली uh, हमारी कमेटी होती है सात मेंबर्स uh, की, एग्जीक्यूटिव मेंबर्स की, जिसका हर तीन साल में इलेक्शन होता है, उनका चयन होता है। तो इस कमेटी का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है वो ये होता है कि जितने चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं उनको सीए बनने के बाद कुछ सीपीई ट्रेनिंग्स चाहिए होती है, कुछ कॉन्फ्रेंसेज होती है जो उनके लिए अरेंज करना होता है। उसके अलावा जो सीए के स्टूडेंट्स होते हैं उनकी I T O T, G M C S वगैरह जो ट्रेनिंग होती है वो सारी ट्रेनिंग्स अरेंज कराते हैं। हाल ही में इस हमारे टेन्योर में जो हमारी उदयपुर की ब्रांच है आई सी आई सेक्टर चौदह में जो है, उसका रिनोवेशन का काम चल रहा है। तो वो रिनोवेशन का काम, वो सारी चीज़ें, सुपरविजन, इंस्पेक्शन, वो सारा काम रहता है कमेटी का।
तो सारी जो मुश्किल ट्रेनिंग्स होती हैं वही करवाती हैं, या कभी आ, कुछ पार्टीज वगैरह भी होती हैं, गेट टुगेदर भी होता है, खाना पीना मौज मस्ती भी होती है?
बिल्कुल होती है। ये बहुत गलत मानना है काफ़ी जनों का कि सीए बड़े बोरिंग होते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है।
हाँ बिल्कुल।
हमारे रेगुलर बेसिस पे काफ़ी सोशल इवेंट्स भी होते हैं जैसे, पर अभी कोविड के कारण कुछ काफ़ी सारे इवेंट्स जो हम हर साल करते हैं वो नहीं कर पा रहे हैं। जैसे छब्बीस जनवरी को जो अभी आने वाली हमारा एक इवेंट रहता है जिसमें हम मेंबर्स मीट कराते हैं, जो पार्टी की तरह होता है, जिसमें सारे सीए मेंबर्स जो होते हैं मिलते हैं, सोशलाइज करते हैं।
जी जी। तो उदयपुर में अगर मैं बात करूँ सीएज की, तो कितने चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं जो आपके इसमें मेंबर्स भी होंगे?
लगभग फोर्टीन हंड्रेड है।
बहुत ये बड़ी तादाद है, छोटा शहर है, काफ़ी बड़ी तादाद है ये।
काफ़ी काफ़ी सारे हैं, काफ़ी सारे हैं। लेकिन फोर्टीन हंड्रेड में से काफ़ी ऐसे भी हैं जो जिन्होंने मेंबरशिप उदयपुर ब्रांच से लिया है, लेकिन कहीं ना कहीं अपने जॉब के कारण कोई मुंबई में, कहीं दिल्ली में है, but registered from Udaipur fourteen hundred.
101.9 megahertz पर एफएम रेडियो लेक सिटी, बातें मुलाकातें में आज हमारी बातचीत हो रही है चार्टर्ड अकाउंटेंट Meenakshi bherwani से, जो जिम्मेदारी संभाल रही है Institute of Chartered Accountants of India के उदयपुर ब्रांच की सेक्रेटरी के तौर पर। चार्टर्ड अकाउंटेंट्स के बारे में आपने खुद ही एक शब्द कहा था कि बड़ा बोरिंग माना जाता है, खूब पढ़ाकू होते हैं, चश्मा पहनते हैं, मोटा चश्मा, रिम वाला चश्मा होता है और ऐसा मानते हैं कि बहुत बेहद प्रतिभाशाली होते हैं, लेकिन आंकड़ों की बाजीगरी और यही सब कुछ जो है वो करना होता है उन्हें। और अक्सर जो नौकरी पेशा लोग होते हैं वो मार्च के बाद अपना फॉर्म 16 लेके उनके पास पहुँचते हैं। आम लोगों का तो यहाँ तक होता है, उसके बाद जो बड़े बिजनेस घराने होते हैं उनके कई तरह के काम होते हैं।
हम्म हम्म।
तो कुल मिलाकर जो बातचीत है, जो उनका दायरा है वो फाइनेंसेस के आसपास कहीं इर्द गिर्द रहता है। आपको देख करके हमारे जो तमाम श्रोता हैं, हमारे जो लिसनर्स हैं, वो सोच रहे होंगे कि क्या मीनाक्षी भी वैसी ही हैं। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट टिपिकल जैसी हमारी धारणा है वैसी बिल्कुल उस छवि में आप फिट नहीं होती हैं, तो किस तरह से डिफाइन करें हम?
हम्म हम्म हम्म। देखिए, पहले तो मैं आपके जवाब, सवाल का जवाब ऐसे ही सवाल करके देने वाली थी कि क्या आपको आपने जो डिस्क्रिप्शन दिया कि चार्टर्ड कैसे दिखते हैं, मैं आपको वैसे दिख रही हूँ।
बहुत सारी छवि टूटने के लिए छवियां बनती है, तो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स बहुत ही सामाजिक होते हैं, सोशलाइज भी करते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल। हम्म,
वो आमतौर पर पार्टीज वगैरह में दिखते कम हैं, <laughs> लेकिन ज़रूर करते होंगे, आपस में अपने समाज में पार्टीज भी करते होंगे, ये हम मान लेते हैं।
देखिए, मैं अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैं बहुत ही बदमाश स्टूडेंट रही थी। मैंने मेरे बैच में किसी को ऐसा कभी नहीं लगा कि मैं सीए बनूँगी और रैंक्स के साथ बनूँगी, तो ऐसा मुझे लगता है कि ऐसा नहीं होता। काफ़ी सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं और मेरे सर्कल में भी जितने चार्टर्ड्स हैं काफ़ी फ़न लविंग है। जैसे मैंने आपको बताया कि हम काफ़ी इवेंट्स करते रहते हैं ब्रांच पे भी रेगुलर बेसिस पे, चाहे वो ट्रेजर हंट हो, चाहे सीए टैलेंट हंट हो, चाहे आ, हम नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात करें तो उसमें भी कितनी बार हमारा जो नेशनल कॉन्फ्रेंस का कल्चरल इवेंट होता है उसमें काफ़ी चार्टर्ड अकाउंटेंट्स परफॉर्म करते हैं। और सिंगिंग की बात करें तो हमारे में, मुझे लगता है कि जो हमारे करंट उदयपुर ब्रांच के चार्टर्ड्स हैं ऑलमोस्ट हर जना सिंगर है, <laughs> तो हमें तो बस माइक और स्टेज की तैयारी रखनी है।
ये वाला ये वाला टैलेंट मीनाक्षी में है या नहीं है?
नहीं नहीं। <laughs> सो मैं सिंगिंग में तो बहुत बढ़िया नहीं हूँ, पर हाँ मुझे उनके साथ लाइक सोशल गैदरिंग्स में उनके गाने सुनने में बड़े मज़ा आते हैं। तो क्योंकि मैं अगर आपको बोलूँगी कि मुझे सिंगिंग आती है तो मुझे पता है अगला आप क्या बोलने वाले हैं।
नहीं, वो तो वैसे भी हम आपको इस प्रोग्राम में कभी न कभी तो आपको ज़रूर कहेंगे, क्योंकि एज सेक्रेटरी आप इस तरह की सारी पार्टीज़ भी होस्ट करती हैं, तो ज़रूर आपको भी एक दो बार मौका ऐसा ज़रूर मिलता होगा कि भाई आपको ये कहा जाता होगा कि आप भी माइक्रोफोन पर आइए और कुछ गाइए।
एक्चुअली मैंने सीए पार्टीज़ में डांस परफॉर्मेंसेस ज़्यादा दे रखे हैं बजाय गाने के। मैं फिर वही बोलना चाहूँगी कि हम सीए इतने बोरिंग नहीं होते हैं जितना आप परसेप्शन बना के बैठे।
बिल्कुल, हमारे क्वेश्चंस को बहुत ही खूबसूरती के साथ डक कर लिया है मीनाक्षी ने, और हम थोड़ा सा मुड़ जाते हैं। जिस एग्ज़ाम की बात हम कर रहे हैं और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो इस तरफ आना चाहते हैं। सबसे पहले आपको पूछता हूँ कि किस तरह से आपके मन में ये आया कि चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना है, क्योंकि आपने कहा कि आप पढ़ने पढ़ने में ठीक ठाक थी एक लेवल तक, लेकिन चार्टर्ड अकाउंटेंट की परीक्षा जब आई होगी उससे पहले आपने खूब मेहनत की होगी, अच्छी तरह से आपने उस परीक्षा को दिया होगा और किताबों से अच्छी खासी यारी दोस्ती हो गई होगी आपकी। तो क्या आपको कॉमर्स शुरू से पसंद थी, आपकी पसंद का विषय था इसलिए आप इसमें आई? फिर जब आपकी रुचि का कोई विषय होता है तो उसमें मेहनत करने में मज़ा आता है, ऐसा कुछ था?
बिल्कुल आ, मैं टेंथ स्टैंडर्ड तक काफ़ी एवरेज स्टूडेंट थी और ये बात मैं जनरली बहुत जनों को बोलती हूँ कि टेंथ तक ऐसा था कि हम लोग एक स्कूल में हम आठ बहनें थे और मेरी सारी बहनें रैंकर्स थी, उनके क्लास में फ़र्स्ट सेकंड थर्ड रैंक इस तरीके से बनते थे और मैं इकलौती ऐसी थी उन आठ बहनों में से जो सिक्सटी परसेंट के लिए स्ट्रगल करती थी कि बस सिक्सटी आ जाए ताकि टीचर सुना ना दे कि तुम्हारी
तो एक जो प्रेशर का ये कारण बनता था कि भाई भैरवानी सिस्टर्स जो हैं उसमें सिक्सटी परसेंट लाना तो मतलब बड़ा कुफ्र वाला मामला हो जाता है, उसमें आपको जो है आपकी ज़िंदगी जो है कहीं पटरी से उतर नहीं जाए।
बहुत ज़्यादा। <laughs> मैं, मेरा एक चीज़ जो मेरे खुद के पर्सनल नेचर के जो मुझे खुद को बहुत पसंद है कि मैं इतना लोड नहीं लेती हूँ लोग क्या सोचते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है अगर वो भी हम सोचने लग गए तो दिक्कत हो जाएगी।
जी। और ये चीज़ पढ़ाई में भी हेल्प करती है, बहुत ज़्यादा आप लोड न लें।
लेकिन बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, क्योंकि मैं अभी देखती हूँ कि बच्चे जो हैं वो इतने प्रेशर में, स्पेशली कोविड टाइम पे जब लॉकडाउन हुआ तो बच्चे घर पे बंद रहकर फिर तैयारी कर रहे हैं पढ़ाई की।
जी।
तो मैंने बहुत बच्चों से, स्टूडेंट से मिली जो सी ए स्टूडेंट्स कहीं डिप्रेशन में, कहीं कि घर वाले क्या सोच रहे हैं, एक बार अटैम्प्ट लग गया, दो बार अटैम्प्ट लग गया। तो मैं उनको यही कहना चाहती हूँ कि इन सब चीज़ों का इतना प्रेशर ना लें।
जी। मीनाक्षी, जो स्टूडेंट हैं कॉमर्स के और जो कॉमर्स इसलिए विषय को लेते हैं कि उनको चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना है, उनको आप क्या कहेंगे? अगर वो पढ़ने में एवरेज हैं तो नॉट सो ब्रिलियंट होना चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं बनने की कोई ऐसी शर्त नहीं है, बल्कि आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बन सकते हैं, उसके लिए आपको क्या क्या करना होता है?
देखिए, मैं बहुत स्ट्रांगली बिलीव करती हूँ कि weak student, average student, intelligent student नाम की कोई चीज़ ही नहीं होती। ये हमारा बनाया हुआ एक मिथ है और हमने अपनी एक डोमेस्टिक वॉल बना ली दिमाग में कि मैं एवरेज हूँ, मैं वीक हूँ।
बिल्कुल।
कई बार हम बच्चों से बात करते हैं तो बोलते हैं हमसे नहीं हो पाएगा, हम तो एवरेज स्टूडेंट है। तो मेरा इंस्टेंट सवाल होता है कि तुम्हें किसने बोला तुम एवरेज स्टूडेंट हो, क्योंकि आसपास के लोगों ने बोला तो आपने मान लिया। ये आपके ऊपर है कि आप कैसे इस वॉल को ब्रेक करते हो। और ऐसा कुछ भी नहीं है आपका अभी तक जो पढ़ाई का बैकग्राउंड रहा है, शायद आप ट्वेल्थ तक बड़े ही एवरेज परफॉर्म किया हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब जागे तब सवेरा। तो जब आपको जिस दिन एहसास होगा कि नहीं मुझे करना ही है, और मुझे ऐसा लगता है कि इंटेलिजेंस तो सब में होता है, क्योंकि टेक्निकली साइंटिफिकली भी हम सबका ब्रेन साइज बराबर ही होता है, बस आ, उसको कितना आप डेडिकेशन से करते हो वो इम्पोर्टेंट होता है।
बिल्कुल।
पढ़ाई में इंटेलिजेंस से ज़्यादा सीए के लिए तो स्पेशली वो सनक चाहिए होती है कि मुझे करना ही है, कुछ भी हो जा, मेरे पास कोई बैकअप ऑप्शन नहीं है।
बिल्कुल। यानी प्रतिभा से ज़्यादा पागलपन चाहिए आपको, किसी चीज़ के पीछे पड़ने का एक हुनर चाहिए आपको।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
और मीनाक्षी ने कहा कि आपके भीतर जो दिमाग है उसमें जो न्यूरॉन्स के कनेक्शंस है वो तो सब में कुछ अरब होते हैं, आप चाहे तो गिन लीजिए, गिनने बैठ जाइए, गिन नहीं पाएँगे आप।
हाँ हाँ।
बात है मुलाकात है मैं आज हमारी मेहमान Meenakshi bherwani और चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने वालों के लिए सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है, या जो भविष्य में बनना चाहते हैं, कॉमर्स सब्जेक्ट से अभी यारी दोस्ती बढ़ाना शुरू ही किया है, इस एग्ज़ाम के बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं और उनके फ़ायदे के लिए पूछेंगे कि किस किस तरह के पेपर्स होते हैं, किस तरह से पढ़ाई करनी चाहिए। तो इसमें क्या चरण होते हैं, एक सीए का एग्ज़ाम पूरी तरह से पास करके बाहर आने में कितने मरहले होते हैं?
सो बेसिकली सीए में तीन लेवल्स होते हैं। फर्स्ट लेवल जो होता है वो फाउंडेशन लेवल होता है, सेकंड इंटरमीडिएट और लास्ट लेवल फाइनल लेवल होता है। जो फर्स्ट लेवल होता है उसमें लगभग एक स्टूडेंट के वही सब्जेक्ट्स आते हैं जो उसने इलेवन ट्वेल्थ में ऑलरेडी पढ़े होते हैं, जैसे कि इकोनॉमिक्स हो गया, मैथ्स स्टैट्स हो गया, बिजनेस स्टडीज़ हो गया जो मैनेजमेंट के नाम से आता है, इंग्लिश आता है, अकाउंटेंसी आता है। सेकेंड लेवल तक आते आते थोड़े एडवांस सब्जेक्ट्स हो जाते हैं, जैसे कुछ नए सब्जेक्ट स्टूडेंट्स पढ़ेंगे जो उन्होंने इलेवन ट्वेल्थ में नहीं पढ़े, जैसे फाइनेंशियल मैनेजमेंट हो गया, कॉस्टिंग हो गया। बड़े इंटरेस्टिंग से सब्जेक्ट्स होते हैं। खाली एक छोटा सा जो इशू होता है जो आपको हैंडल करना है as a student of CA, कि आपको अगर एक पर्टिकुलर लेवल पे पाँच पेपर देने हैं, जैसे फाउंडेशन में अगर आपके चार पेपर हैं और आप एक पेपर में भी फेल हो जाते हैं तो आपको दोबारा सारे पेपर दे, सारे पेपर वापस देने पड़ते हैं।
पूरे के पूरे वापस देने पड़ते हैं। ये सबसे, ये अच्छी बात नहीं है।
ये
ऐसा क्यों करते हैं भाई? चार पेपर आपने क्लियर किए हैं, इसका मतलब चार पेपर तो आपको आ गए, पांचवा ही नहीं आया तो पांचवा दोबारा ले लीजिए, ले लीजिए।
हम्म। पर अगर आप गौर से सोचें तो कितना ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट है कि आपकी मैनेजमेंट चेक हो रही है, क्योंकि अगर एक, हाँ, ऐसा नहीं कि मेरा फेवरेट सब्जेक्ट,
सारे सब्जेक्ट्स को आपको बराबर ध्यान देना है, कहीं न कहीं आपका प्रबंधन गड़बड़ा गया, इसीलिए एक पेपर आपने कम तैयारी कर पाए आप।
राइट राइट, तो आप सोचे बच्चा कितनी प्लानिंग करेगा उसको क्लियर करने के लिए।
जी, इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि आपने एक पेपर देना है, उस पेपर के सारे क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट ही नहीं कर पाते और टाइम पूरा हो जाता है, तो ये कहीं न कहीं आपके मैनेजमेंट की गड़बड़ी है।
हाँ हाँ। हम्म। मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मैनेजमेंट, क्योंकि अगर आपका एक फेवरेट सब्जेक्ट है अकाउंटेंसी और आप बाकी सब्जेक्ट्स को इग्नोर करके खाली वो पढ़े, उसमें आपके 95 भी आ गए तो भी, और बाकी सब्जेक्ट्स में आपके नहीं आए तो ग्रुप वापस देना पड़ेगा।
जी जी।
हालांकि सीए में एग्जेम्पशन का कॉन्सेप्ट होता है। एग्जेम्पशन में क्या होता है कि अगर किसी सब्जेक्ट में आपके 60 प्लस आ जाते हैं तो उस सब्जेक्ट में आपको एग्जेम्पशन मिल जाती है, तो वो वाला पेपर आपको दोबारा नहीं देना,
अच्छा, आपको बहुत अच्छे नंबरों के साथ अगर पेपर आपने क्लियर किया है तो वो दोबारा नहीं देना है।
वो दोबारा नहीं, पर इसकी भी लिमिटेशंस होती हैं।
लिमिटेशन, जैसे पांच पेपर है और चार में आपके साठ प्रतिशत से ऊपर आए तो चारों आपको नहीं देना, तो एक ही पेपर देना है फिर।
हाँ, चार में एग्जेम्पशन हो गई आपके। हाँ, तो पर लेकिन आप इतनी बढ़िया तैयारी कर सकते थे कि आप उन चार में साठ ले आए, थोड़ी एफर्ट इधर डाल देते तो पूरा ग्रुप ही क्लियर हो जाता।
बिल्कुल बिल्कुल।
एग्जेम्पशन की भी लिमिटेशन होती है, कुछ समय तक अवेलेबल होती है, कुछ अटेम्प्ट्स तक अवेलेबल होती है, कुछ अटेम्प्ट्स के बाद एग्जेम्पशन एक्सपायर हो जाएगी।
अच्छा, जो एग्ज़ाम है इसका वो साल में दो बार होता है?
दो बार होता है, मई और नवंबर में।
दो बार होता है जी।
तो इसमें जैसे फाउंडेशन आपने क्लियर कर लिया, फिर नेक्स्ट लेवल इंटर पे आप पहुँचे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इंटर में कितने पेपर हुए?
इंटर में आठ होंगे। इंटर में जो आठ पेपर है उसको हम दो टुकड़ों में बांट देते हैं, ग्रुप वन और ग्रुप टू।
आठ पेपर।
अब इसमें जो ये सब पेपर में पास होने का जो क्राइटेरिया है वो ग्रुप वन और ग्रुप टू वाइज है। जैसे ग्रुप वन में चार पेपर हैं, ग्रुप टू में वापस चार पेपर हैं। तो ग्रुप वन में जो आपके चार पेपर हैं उसको अगर आपने चारों पेपर को दिया और एक पेपर में आप पास नहीं हुए तो वहाँ पे दिक्कत आएगा आपका ग्रुप वाले का। पर ग्रुप टू में आप चारों पेपर में पास हो गए तो वो आप निकल गए। तो इसको हमने
तो एक ग्रुप क्लियर हुआ तो आपको वो दोबारा ग्रुप नहीं देना है।
वो ग्रुप नहीं देना दोबारा,
जी, ये है। इसके बाद फाइनल जैसे है तो फाइनल में भी अच्छा,
वापस वही दो ग्रुप्स। लेकिन अभी फाइनल में एक नया इनोवेशन आया है आईसीएआई की तरफ से, जहाँ पे हमने एक पेपर जो है वो ऑप्शनल पेपर किया है जो ओपन बुक एग्ज़ाम की तरह है, तो आप किताबें लेकर जा सकते हो एग्ज़ाम हॉल में।
फाइनल में सभी पेपर्स के लिए, एक पेपर के लिए, एक पेपर के लिए है।
फाइनल में। नहीं, सिर्फ एक एक पेपर, एक पेपर ऐसा है।
तो यही है कि ये जो कुछ सबसे मुश्किल एग्ज़ाम माने जाते हैं उसमें सीए का एग्ज़ाम भी है। और एक ये माना जाता है इसका जो रिज़ल्ट है उसका परसेंटेज बहुत कम रहता है, ऐसा ये सही बात है?
हम्म हम्म। बिल्कुल कम, हाँ, इसके लिए इसको कहीं ना कहीं टफ एग्ज़ाम कहा जाता है।
इसीलिए।
रिजल्ट तो पास रेट रहता है वो, जैसे आप समझ लीजिए अगर फर्स्ट लेवल पे सौ बच्चे बैठे तो तीस बच्चे पास होंगे, सेकंड लेवल पे लगभग तेरह और लास्ट लेवल पे तीन से चार। तो
ओहो, अच्छा, यानी हम ये कहेंगे आखिर में तीन से चार बच्चे ही सौ में से क्लियर कर जाते हैं, लेकिन उसके बाद जो बचे रहते हैं वो आगे अटेम्प्ट करते रहते हैं।
बिल्कुल दोबारा दे सकते हैं, हाँ दोबारा दे सकते हैं, ऐसे कोई लिमिट नहीं होती है अटेम्प्ट्स की।
हाँ हाँ।
आपको कुछ ईयर्स होते हैं जिसके लिए तो आपका रजिस्ट्रेशन वैलिड रहता है, अगर वो ख़त्म हो जाए तो आप री रजिस्टर करा सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं रहती है।
हम्म हम्म हम्म। ये अ, इसकी तैयारी किस तरह से की जाए, क्योंकि ये काफ़ी एक्सटेंसिव स्टडी स्टडी हो जाती है, बहुत आपको इसकी व्यापक अध्ययन करना पड़ता है, लेकिन तैयारी किस तरह से की जाए इसकी?
हम्म हम्म।
क्या इसके लिए सपोर्टिंग बुक्स भी होती हैं, कुछ मटेरियल भी अवेलेबल होता है? ऑफ कोर्स कोचिंग होती होगी, लेकिन उस पर हम बात नहीं करेंगे। सेल्फ स्टडीज़ जो है वो सबसे अच्छी मानी जाएगी। तो क्या इसका स्ट्रेटजी क्या रहेगी?
देखिए सी ए फाइनल जो एग्ज़ाम था अ, मुझे ऐसा लगता है कि मेरे लिए काफ़ी चैलेंजिंग था क्योंकि वो मैंने सेल्फ स्टडी के हिसाब से ही किया था और सी ए फाइनल का एग्ज़ाम मैंने अपनी शादी के बाद दिया था, दोनों ग्रुप से एक साथ। तो उस समय अ, मुझे ऐसा लगा, जो मैंने जब डिटेल एनालिसिस किया तो मुझे इतना समझ में आया कि एट्टी ट्वेंटी का रूल चलता है आईसीएआई में। आपका अस्सी परसेंट जो सिलेबस होता है उसमें खाली बीस मार्क के क्वेश्चन उठ के आते हैं और बीस परसेंट का जो सिलेबस होता है उसमें एट्टी मार्क्स के क्वेश्चन उठ के आते हैं। तो काफ़ी सारी किताबें मार्केट में अवेलेबल है जिसको हम स्कैनर्स कहते हैं। जो स्कैनर्स होते हैं वो पिछले साल का सॉल्व्ड क्वेश्चन बैंक होता है, अनसॉल्व्ड क्वेश्चन बैंक भी होता है। उसमें काफ़ी डिटेल में एक पेज दे रखा होता है बर्ड्स आई व्यू, जिसमें बता रखा होता है कि कौन से पर्टिकुलर चैप्टर्स के पिछले सालों में बड़े फ्रीक्वेंटली रिपीटेड क्वेश्चंस आए हैं।
तो मदद करता है वो?
मदद करता है, बहुत मदद करता है।
जी।
मैंने एज ए स्टूडेंट मैं हमेशा अपनी पढ़ाई इस स्कैनर से स्टार्ट करती थी और मैं ग्रेडिंग करती थी चैप्टर की।
वो चैप्टर्स जिसमें से काफ़ी वेटेज के क्वेश्चंस आते हैं उसको मैं ए ग्रेड चैप्टर्स मार्क करती थी, फिर बी ग्रेड और फिर सी ग्रेड। तो होता ये है कि जब हम सेल्फ स्टडी चालू करते हैं तो हम बड़े जोश में होते हैं, तो हम किताब खोल के बड़ी डिटेल में पढ़ाई करते हैं और फिर धीरे धीरे जोश ठंडा होता जाता है और फिर हम कहते हैं चलो ऊपर ऊपर से पढ़ लेते हैं और लास्ट में पीछे के क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो ये बिल्कुल उसी ऑर्डर में होना चाहिए। सबसे पहले जब आप बड़े जोश में हैं तो आप ए सेक्शन वाले क्वेश्चंस चैप्टर्स उठाएँ, क्योंकि उनको इन डेप्थ नॉलेज चाहिए, उन चैप्टर का इन डेप्थ क्वेश्चन आएगा। बी सेक्शन को अगर आपने एवरेज भी कर लिया ठीक है, सी सेक्शन को आप लास्ट मोमेंट ऊपर ऊपर से भी, क्योंकि सीए का सिलेबस इतना बड़ा है कि मैं किसी स्टूडेंट को कहूँ कि आप फाइनल लेवल तक आते हैं तो पूरा सिलेबस कर लीजिए, तो कई बार वो चीज़ मुमकिन नहीं हो पाती है। तो यहाँ पे स्मार्ट वर्क, जैसे मैंने कहा मैनेजमेंट और स्मार्ट वर्क, ये चीज़ आपकी टेस्ट हो रही है।
जी। आमतौर पर ट्रेंड क्या रहता है, फाउंडेशन जितने समय में आ, करना होता है, इंटर फाइनल, ये मिनिमम जो रिक्वायर्ड टाइम है उसमें कई स्टूडेंट्स जो निकलने वाले होते हैं वो कर लेते हैं या रिपीट होता है?
देखिए, बहुत कम ऐसे स्टूडेंट्स हमें देखने को मिलते हैं जो फर्स्ट अटेम्प्ट में निकल जाते हैं।
हाँ हाँ।
आ, इसके लिए बहुत लिटरली जैसे बैच में नाम भी हो जाता है, जैसे हमारे केस में हम एक दो हमारे बैच में हम सिर्फ दो तीन स्टूडेंट्स जो फर्स्ट अटेम्प्ट में निकले थे, और बहुत बड़ी बात होती है कि फर्स्ट अटेम्प्ट में आप निकल गए, क्योंकि मेरिट लिस्ट में उन्हीं का चयन होता है जो फर्स्ट अटेम्प्ट में निकलता है। काफ़ी जनों को अटेम्प्ट लग जाते हैं, पर फिर मैं कहती हूँ कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप इवेंचुअली चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाते हैं तो आपने एक एक करके ग्रुप दिया, हाँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
जी। चाहे कितने ही अटेम्प्ट हो, लेकिन जी। एक इसमें और पूछना चाहूँगा मैं कि जो स्टूडेंट इसके लिए कोशिश कर रहे हैं और जो इंटर तक मतलब पहुँच पाए, फाइनल नहीं कर पाए, कुछ पेपर रह गए और फिर हमेशा रह गए वो, तो वो लोग भी कुछ प्रैक्टिस वगैरह करते हैं, कोशिश करते हैं और उनका भी अच्छा खासा जो है वो रोज़गार का ज़रिया बन जाता है?
हम्म। बिल्कुल, इंटर के बाद आर्टिकलशिप ट्रेनिंग होती है जो इन्हें एक चार्टर्ड के अंडर लेनी पड़ती है। अगर ये ट्रेनिंग बिल्कुल तरीके से लें तो मैं बार बार स्ट्रेस करती हूँ कि आर्टिकलशिप ट्रेनिंग में प्रॉपर तरीके से आप ट्रेनिंग लें, कहीं कुछ ऐसा ना करें कि ट्रेनिंग को बंक करें, क्योंकि आपका वहाँ पे स्किल डेवलपमेंट हो रहा है। तो अगर किसी कारण से बाद में सी ए फाइनल ये क्लियर नहीं भी कर पाते हैं तो भी इनको बेसिक जो चार्टर्ड का काम है वो सारा आता है। तो काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्हें मैं जानती हूँ जो फाइनल शायद नहीं कर पाए, लेकिन अपनी प्रैक्टिस लगा के बैठे हुए हैं, जो जहाँ जहाँ साइन की ज़रूरत नहीं है वो सारे काम वो लोग खुद कर सकते हैं, टैक्स रिटर्न्स वगैरह।
जी। सीए के बारे में खूब सारी बातें की है, किस तरह से एग्ज़ाम दिया जा सकता है, क्लियर किया जा सकता है। मीनाक्षी, चार्टर्ड अकाउंटेंट समाज का एक ज़िम्मेदार भाग है, क्या कहना चाहेंगे आप अपनी फ्रेटर्निटी के जो आपके साथी हैं? हम जानते हैं कि चार्टर्ड अकाउंटेंट्स बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है जो हमारे आज के, हमारी जो लाइफ है उसमें एक इंटीग्रल पार्ट हो गए हैं, बिना इन, इनके हम कल्पना नहीं कर सकते। लेकिन इनकी भी कुछ जिम्मेदारियां रहती होंगी, किस तरह से वो अपनी जिम्मेदारियों का निर्वाह और बेहतर तरीके से कर सकते हैं, क्या कहेंगे?
देखिए, मुझे लगता है कि टेक्नोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हमारी फील्ड में। तो काफ़ी सारे चार्टर्ड्स हैं जो अभी टुवर्ड्स टेक्नोलॉजी मूव कर रहे हैं, E R P system, softwares वगैरह। काफ़ी नए सॉफ्टवेयर्स इंट्रोड्यूस भी हुए हैं, स्पेशली कोविड के दौरान, क्योंकि वर्क फ्रॉम होम चल रहा था काफ़ी जनों का। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर हमें as a chartered accountant better deliver करना है अपने प्रोफेशन में, तो हमें कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना पड़ेगा। और यही रीज़न है शायद कि हमारे सिलेबस में कुछ सालों पहले IT जो सब्जेक्ट काफ़ी बच्चों को पसंद नहीं है, काफ़ी चिढ़ते हैं उस सब्जेक्ट से, क्योंकि वो सब्जेक्ट कहीं ना कहीं उन्हें रोक देता है इंटर और फाइनल में। पर उन्हें समझना पड़ेगा कि हमारे फील्ड में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, क्योंकि हम इतने डेटा के साथ डील कर रहे हैं, उसे मैनुअली करेंगे तो हम सब जगह पहुंच नहीं पाएंगे, डेडलाइंस मीट नहीं कर पाएंगे। तो I think adoption of technology एक सोल्यूशन रहेगा जिससे हम बेटर परफॉर्म कर सकें।
जी, और शुरुआत जिस बातचीत से हमने की थी कि चार्टर्ड अकाउंटेंट बहुत ही शुष्क सा, समाज में रूखा सूखा रहने वाला, <laughs> आम तौर पर बोरिंग आपने खुद कहा था, हालांकि ये मिथ है और टूटना चाहिए। तो किस तरह से Meenakshi bherwani के जो टिपिकल 24 आवर्स हैं वो क्या आंकड़ों के बीच में ही गुजरते हैं या <laughs> इसके अलावा भी Meenakshi bherwani को हम जान सकते हैं?
नहीं नहीं, बिल्कुल ऐसा बिल्कुल नहीं होता है कि मैं सिर्फ नंबर्स के साथ घिरी होती हूँ। मैं एक एंटरप्रेन्योर भी हूँ, मेरा खुद का इंस्टीट्यूट, हाँ हाँ जी बिल्कुल।
बिजनेस वगैरह भी करते हैं?
और उसके अलावा मुझे आ, बोलना काफ़ी पसंद है, तो मैं एक मोटिवेशनल स्पीकर हूँ। मैंने काफ़ी साल निमोनिक टेक्निक्स जो होती हैं, ब्रेन टेक्निक्स, किस तरीके से हम चीज़ों को आसानी से याद रख सकते हैं, रिटेन कर सकते हैं, उनके ऊपर काफ़ी रिसर्च की है। तो मैं एक निमोनिक टेक्निक स्पीकर भी हूँ, एक ट्रैवलर भी हूँ। <laughs> सो जब मुझे मौका मिलता है, I think बस पिछले साल एक्सेप्शन है, बाकी हर तीन महीने में मैं सोलो ट्रिप्स के लिए जाती हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जो मैंने आपको शुरू में भी कहा था कि हमने एक एक वॉल बना रखी होती है अपने दिमाग में कि मैं एवरेज स्टूडेंट हूँ, मैं वीक स्टूडेंट हूँ, क्योंकि हमारे आसपास वाले वैसा सोचते हैं। और कभी ना कभी हम जब स्ट्रेंजर्स से मिलते हैं और वो हमें बताते कि नहीं नहीं आप इस तरीके के नहीं हो, तो हमारी जो मिथ है वो टूटती है। तो बस वहाँ से चालू हुआ था वो शौक़। और uh, मैं ट्रैवलर हूँ। At the same time music is something we all are into. I think ये मैं अकेली नहीं हूँ, मेरे ख्याल से मैं बहुत चार्टर्ड्स को जानती हूँ, क्योंकि हमारे फील्ड में इतना प्रेशर है कि उस प्रेशर को लाइटन अप करने के लिए I think music is one way out. So सब जने कोई ना कोई सिंगर है, कोई डांसर है, कोई कुछ है। So music is one thing which we all are into.
तो जैसे ये सारी चीज़ें जो है शाम को आ, क्या घूमना पसंद करती हैं आप, या फिर जैसे खाना पीना हुआ या कुछ बनाना हुआ, ये भी?
वैसे फ्रैंकली बताऊँ, मेरा डे रूटीन बहुत पैक्ड रहता है, खाली मेरा नहीं, मेरे ख्याल से मेरे कलीग्स का भी होगा, जहाँ पे मैं मॉर्निंग में सेवन ओ क्लॉक से स्टार्ट करती हूँ अपना रूटीन वर्क। फिर बीच में हमारी लाइजनिंग भी उतनी इंपॉर्टेंट रहती है, हमें मीटिंग्स पे जाना होता है, सोशलाइज लाइक कह लें ऑफिशियली सोशलाइज करना पड़ता है दूसरे चार्टर्ड से मिलने के लिए।
और फिर रात को मेरा काम ख़त्म होते होते कभी आठ दस बज जाती। खाना बनाना मुझे काफ़ी पसंद है, मेरे लिए एक डी स्ट्रेस एक्सरसाइज रहती है, मुझे मज़ा आता है खाना बनाने में, नए एक्सपेरिमेंट्स करने में किचन में। आ, लेकिन हाँ, हमारा जनरली मेजर प्लान वीकेंड्स के लिए शिफ्ट होता है, विच इज़ सैटरडे संडे.
जी, समय एक ऐसी चीज़ है जो कंस्टेंट इसका रहता है।
Hmm hmm.
बहुत शुक्रिया कहेंगे Meenakshi Bherwani, Institute of Chartered Accountants of India के उदयपुर ब्रांच की सेक्रेटरी, जिम्मेदारियाँ संभाल रही बहुत सारी, और आज हमारे इस शो में आकर के आपने बताया कि किस तरह से चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की जो एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं वो बेहतर तरीके से अपनी स्टडीज़ को प्लान कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया आपका।